तो दोस्तों ऐसा कौन सा पेड़ है जो आपके हाथ में फिट हो जाता है? आंसर जानने के लिए देखिए आज का वीडियो। आज के इस वीडियो में हम दो इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बात करेंगे। वन, एक तो मार्केट डंप क्यों हो रहा है थोड़ा सा वो भी देख लेंगे। उसके अलावा बिटकॉइन के चार्ट पे हल्की सी नज़र लगाएंगे एंड then बात करेंगे यूनिस्वैप और एफटीएक्स के हैकर के बारे में। तो guys with that like button वगैरह ज़रूर दबा दें, सब्सक्राइब वगैरह जो भी करना है कर ले। फाइनेंशियल फंडा चैनल भी आप चेकआउट कर सकते हैं। Moving to the quick disclaimer guys, crypto currency highly risky market है, यहाँ पे किसी भी तरीके का रेगुलेटरी रिकोर्स नहीं है for any losses whatsoever. These videos are educational videos and don't treat them as financial advice. I am not a registered financial advisor. तो विद that guys चलिए चलते हैं अपन स्क्रीन की तरफ और पहले यूनिस्वैप की यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो यूनिस्वैप ने यहाँ पे अपनी एक प्राइवेसी पॉलिसी पुश की थी। ये प्राइवेसी पॉलिसी में इन्होंने एक चीज़ मेंशन की है कि हम लोग किसी तरीके का डेटा जो है on chain data off chain data यहाँ पे कलेक्ट करते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी सारा लोगों को यहाँ प्रॉब्लम आया। तो यहाँ पे हुआ क्या है, तो उन्होंने यहाँ पे बेसिकली बताया है कि वो लोग ऑन चेन डेटा कलेक्ट करते हैं। तो ऑन चेन डेटा में बेसिकली यूनिस्वैप के केस में ये आ जाता है कि यार ट्रांजैक्शंस वगैरह जो भी हो रही हैं किसी वॉलेट से, वो ऑफ चेन डेटा में बाय द वे वॉलेट और वो डिवाइस कनेक्ट नहीं हो सकते कि यार ये वॉलेट ये डिवाइस यूज़ कर रहा था। बट ऑफ चेन डेटा में वेबसाइट जो हैं उनको कुछ डेटा यूज़ करना पड़ता है ताकि वो बेटर चीज़ें कर पाएँ, डिवाइस के हिसाब से बेटर परफॉर्मेंस दे पाएँ, बेटर वेबसाइट का एक्सपीरियंस दे पाएँ। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। अब ये चीज़ लोग समझ नहीं रहे और लोग गाली निकाल रहे हैं। तो यहाँ पे यूनिस्वैप वाले वही डेटा कलेक्ट कर रहे हैं जो बाकी सब कलेक्ट करते हैं कि आप कौन सा ब्राउज़र यूज़ कर रहे हो, कौन सा डिवाइस यूज़ कर रहे हो, ये सारी चीज़ें। इसमें कुछ नया नहीं है, पूरी दुनिया में ये कलेक्ट होता है, हर वेबसाइट में कलेक्ट होता है। बट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो लोग डिसेंट्रलाइजेशन को पुश करते हैं उनके तरफ से काफ़ी बैकलैश देखने को मिल रहा है यूनिस्वैप को, which is a wrong thing because इसके बिना यूनिस्वैप एक अच्छा एक्सपीरियंस दे नहीं पाएगा। अगर हमें कोई क्रिप्टो का वेबसाइट अच्छा करता हुआ चाहिए, कोई क्रिप्टो का वेबसाइट अच्छा परफॉर्मेंस देता चाहिए, अच्छा एक्सपीरियंस, अच्छा यूज़र एक्सपीरियंस देता चाहिए, तो इस तरह का डेटा कलेक्शन ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि उस डेटा के बेस पे फिर चीज़ें की जाती हैं सो दैट बहुत सही किया जाए आगे का, या सही एक्सपीरियंस एक वो दे सके। तो this is strange to see to be honest. यहाँ पे I don't know why there is so much hustle bustle, because वो ये कलेक्ट नहीं कर रहे कि हम कौन हैं, हमारा आईपी एड्रेस क्या है, ये सारी चीज़ें वो कलेक्ट नहीं कर रहे। वो सिर्फ इतना कलेक्ट कर रहे हैं कि डिवाइस और ये सारी जो चीज़ें हैं they are being collected. So that's one. यहाँ पे काफ़ी गाली पड़ रही है अभी यूनिस्वैप को। नंबर दो, अगर हम बात करें यहाँ पे जेनेसिस, तो बिटकॉइन का आपको पता ही होगा यहाँ पे, तो जेनेसिस का बैंक्रप्सी फाइलिंग का न्यूज़ आया था, फिर आया कि नहीं शायद उनको नहीं चाहिए, फिर उन्होंने बोला कि हम 500 मिलियन डॉलर ही रेज कर रहे हैं अब, तो we will have to see how things pan out. But Genesis का बैंक्रप्सी एंड वो सारी चीज़ें जो है यहाँ पे बिटकॉइन को नेगेटिव बना रही हैं। दूसरा, तेईस तारीख के लिए भी आपको यहाँ पे वेट करना है। तो बिफोर दैट गाइस अपन एफटीएक्स के हैकर की बात कर लेते हैं। 200 मिलियन डॉलर का इथीरियम था उसका, जिसको उसने बारह अलग अलग वॉलेट्स में यहाँ पे डाल दिया है। तो आप में से कल एक भाई ने मेरे को Twitter पोस्ट में भी टैग किया था कि भाई बहामा वाली गवर्नमेंट वाला अकाउंट अलग है और ये हैकर अलग है। सो।
एंड एंड वो एक बंदा है उसने जैक एक्स बी टी, उसने यहाँ पे क्लैरिफिकेशन दे रखा था ना, that's what I have been trying to say कि यार वो अलग अकाउंट है, ये अलग अकाउंट है, हैकर अलग है, वो गवर्नमेंट वाले अलग हैं, गवर्नमेंट वालों ने मल्टी सिग वॉलेट में डाला है, हैकर ने जो है यहाँ पे मस्ती की है, तो हैकर भी है। तो यहाँ पे बीच में ऐसी चीज़ निकल के आई थी कि नहीं नहीं वो हैक नहीं हुए हैं, वो जो है गवर्नमेंट ने ले लिए थे। तो वो अब उसका क्लैरिफिकेशन बिल्कुल ऐसा ही है कि हैक भी हुए हैं। तो उसने देखो यहाँ पे पूरा पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार ईथर के यहाँ पे अलग अलग वॉलेट्स में यहाँ पे उसको डाल लिया। जिस तरीके से वो बिहेव कर रहा है हंड्रेड परसेंट पता लग ही रहा है हैकर है। दूसरी बात, यहाँ पे अगर हम बात करें कि यहाँ क्या चल रहा है, यहाँ पे मीम कॉइन्स वाला भी क्लैरिफिकेशन वो भाई ने दिया था कि ये हैकर मीम कॉइन्स में ट्रेड कर रहा है। गाइज वो ट्रांजैक्शंस को स्पूफ कर रहा है। मैंने लास्ट वीक ही शेयर कर दिया था पॉइंट कि वो transactions are get being spoofed, वो असली ट्रांजैक्शंस नहीं है, वो जस्ट मार्केट को फालतू वो मूव करने की जो है यहाँ पे कोशिश की जा रही है। सो, यहाँ पे और लोग भी हैं बहुत सारे ऐसे जो इस तरह इस हैकर को मैसेजेस भेज रहे हैं, लाइक लिटरली। तो ये बंदे ने लिखा please send me hundred thousand dollars, मेरे को मेडिकल बिल्स हैं और मुझे यूएस से विजिट करना है, मैं प्रॉपरली वर्क नहीं कर सकता, अग्रेसिव मसल इश्यूज हैं वगैरह वगैरह, प्रूफ ऑफ माई अपॉइंटमेंट। तो लोगों ने इस तरह से उससे पैसे भी यहाँ पे मांगे हैं, सेइंग कि हमको पैसों की ज़रूरत है, हमें थोड़े आप पैसे जो है यहाँ पे दे दो तो थोड़ा आपका भगवान भला करेगा। दूसरा, अब बात करते हैं यहाँ पे मार्केट में बिटकॉइन के बारे में। तो बिटकॉइन का मैंने कल आप लोगों को अपडेट दिया था, मैंने बोला था यहाँ पे नेगेटिव यहाँ हम लोगों को बिटकॉइन देखने को मिल सकता है, बिकॉज जो वीक है वो सपोर्ट के नीचे स्टार्ट हुआ है एंड वीक रेड स्टार्ट हुआ है, तो हम लोगों को वो देखने को मिल सकता है। राइट नाउ बिटकॉइन जो है वो यहाँ पे सपोर्ट बना रहा है हमारे पुराने विक्स पे। तो पंद्रह हज़ार सात सौ का जो लेवल है, जो मैंने अगेन कल के वीडियो में शेयर किया है, बट बेसिक बेसिक चीज़ है, पंद्रह हज़ार सात सौ के लेवल पे अभी के लिए सपोर्ट बना रहा है। बट मार्केट में जिस तरह का माहौल है, जिस तरह का सेंटिमेंट है, अगर वो कंटिन्यू रहा और जिस तरह का एकदम छोटा सा वॉल्यूम है वो कंटिन्यू रहा, तो यहाँ पे हमें बिटकॉइन और नीचे आता नजर आ सकता है। एंड बाय द वे, ऐसा कौन सा पेड़ है जिसको आप अपने हाथ में रख सकते हैं guys? Palm tree, palm tree, yes palm tree. अब इस बात पे लाइक ज़रूर दबाना। I I know next level joke है, एकदम नेक्स्ट लेवल जोक था ये वाला। तो तो गाइज इस चीज़ पे आपको यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखना है कि ये सपोर्ट लेवल ब्रेक अगर होता है तो बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है बिटकॉइन के लिए, बिकॉज इसके बाद फिर हम लोग एकदम लोअर लेवल्स पे आ जाएंगे, because it is going to be very very risky and kind of for this market uncharted territory. तो हम लोगों को एकदम कैस्केडिंग लिक्विडेशंस देखने को मिलने का चांस यहाँ पे हो जाता है। तो थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखें, आप जो है नज़र रखें पंद्रह हज़ार सात सौ के लेवल पे specially, and let's see how things pan out. Four hour में अगर देखें तो twenty one E M A just ऊपर है, दैट मीन्स अगला एक डेढ़ दिन जो है हम लोगों को इसका प्रेशर भी देखने को मिल सकता है। तो अगर बिटकॉइन ऊपर जाने की भी कोशिश करें तो पहली बात तो जितना सा वॉल्यूम है ये ट्वेंटी वन ई एम ए को तोड़ना मुश्किल होगा विदाउट लिक्विडेशन। तो या तो हम लोगों को शॉर्ट वालों की लिक्विडेशन देखने को मिल जाए यहाँ पे, या हम लोगों को मार्केट में एक वॉल्यूम देखने को मिल जाए, तब जाके यहाँ पे ऊपर वाले इमीडिएट जो रेजिस्टेंस है 21 E M A as well as ये जो रेजिस्टेंस लेवल हमारा बन जाता है 16,200 की रेंज का, वो यहाँ पे ब्रेक हो पाएगा। अदरवाइज इनको ब्रेक करना बहुत मुश्किल है विद द करंट सिनेरियो जो मार्केट में चल रहा है। So that's a very very quick update on the situation. अब इसमें आप ट्रेंड लाइन निकालना चाहें, ट्रायंगल बनाना चाहें, बहुत सारी चीज़ें बन सकती हैं। चाहे तो आप आधा थोड़ा सा अगर कोशिश करें तो यहाँ पे एक तरह का पैरेलल चैनल भी बनाने की कोशिश कर सकते हैं। तो सबका अलग अलग टी होगा, बट बेसिक मैंने आपको थोड़ा सा यहाँ पे आइडिया दे दिया है। तो hope guys this value, this video rather rather brings you some value and some input into की मार्केट यहाँ पे क्या कर रही है। Guys as always like button जरूर दबाएं। चैनल पे अगर सब्सक्राइब नहीं है, नए हैं तो यहाँ पे चैनल पे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। लिंक्स वगैरह आपको सारे डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, चाहे Instagram हो, यूट्यूब हो, फाइनेंशियल फंडा हो, वगैरह वगैरह वगैरह। गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।